एम्स 2022 के BSc nursing entrance exam result update की, क्योंकि कल काफ़ी ज़्यादा लोगों ने वेट किया और रिज़ल्ट नहीं आया, क्योंकि शाम तक अपडेट हो गया था कि जो अपडेट होनी थी वेबसाइट पर वो सारी की सारी अपडेट हो चुकी थी। और आने वाले टाइम में भी अभी थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है आपको रिज़ल्ट को लेकर। तो यहाँ जो Category wise cut off की हम बात करने जा रहे हैं, क्योंकि काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि कट ऑफ इसका लगभग कितना जाना जाता है, तो ये Category wise cut off आपको हम यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे। तो Category wise cut off में आप पाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये 2021 का है फर्स्ट राउंड का। तो फर्स्ट राउंड में इतने तक जो कैंडिडेट हैं वो सेलेक्टेड थे। आप देख सकते हैं छः सौ उनहत्तर तक, फिर तेरह सौ ई डब्ल्यू एस, तेरह सौ यहाँ आएगा आपका तेरह सौ अठहत्तर तक, ओ बी सी एक हज़ार दस तक, एस सी उन्नीस सौ बयासी तक और यहाँ उनतालीस सौ नब्बे तक। और इधर की तरफ हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं, उनका आप देख सकते हैं ये unreserved candidate E W S available ही नहीं था, यानी ई डब्ल्यू एस का कैंडिडेट कम पड़ गया। आप समझिए ई डब्ल्यू एस का हैंडीकैप्ड कैंडिडेट कम हो गया और बाकी कैंडिडेट्स अवेलेबल रहे, तो उनकी काउंसलिंग यहाँ तक थी। तो यानी ये जो रैंक कट ऑफ है ये एकदम सेफ है। अगर आपकी इसके अंदर रैंक आती है, अनरिजर्व रैंक है, ये ओवरऑल रैंक होती है मेरिट में, तो you are जो रैंक अगर आपकी इन सभी कैटेगरी के हिसाब से अगर इतनी इतनी करीब है तो आप मान के चलिए कि आप सेफ हैं, आपको एम्स ज़रूर मिल जाएगा बिना किसी डाउट के, फर्स्ट ही काउंसलिंग में मिल जाएगा और आपको मिलना एकदम निश्चिंत रहे, आप निश्चिंत रहें कि आपको एम्स मिलना और आपको एम्स पढ़ने में पढ़ने का जो है अवसर मिल ही जाएगा। तो ये कट ऑफ है, ये ऑफिशियल कट ऑफ है जो कि लास्ट ईयर जारी किया गया था 2021 के परिणाम को देखते हुए, तो लगभग 2022 में भी यही कट ऑफ रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कट ऑफ आपके सामने है यहाँ पर, और ये Category wise cut off है जिससे आपको डाउट ही नहीं। अगर आपकी इसके बीच में रैंक आती है तो आप बिल्कुल सेफ हैं, कहीं कोई दिक्कत ही नहीं। हालांकि इससे थोड़ा सा आगे भी बढ़ती है, कट ऑफ जाती है, लेकिन हमने केवल यहाँ पर फर्स्ट सीट जो एलोकेशन सीट्स है, देखिए first round seat allocation for BSc nursing 2021 को लेकर हमने यहाँ पर बात करने की कोशिश की है। तो ये फरवरी में इसी साल 2022 में हुआ था। तो यहाँ पर फर्स्ट रैंक से लेके इतनी रैंक तक एकदम सेफ जोन में थे। तो इसी तरीके से इस साल भी होंगे और इससे थोड़ा सा जो है छः सौ की जगह सात सौ हो सकती है, बहुत ज़्यादा आठ सौ हो सकती है। तो बस इसी तरीके से यहाँ पर रहता है। तो उम्मीद करते हैं कि आप चीज़ों को प्रॉपर वे में आ, समझ गए होंगे। अगर इतनी रैंक आती है, अनरिजर्व रैंक इतनी होती है, तो आप आसानी से आ, जो है आ, कर पाएंगे। मार्क्स वाइज यहाँ पर कट ऑफ नहीं दिया जाता, यहाँ जनरल रैंक के हिसाब से कट ऑफ डिक्लेयर किया जाता है।
बाकी आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जब आते हैं तो यहाँ देखिए कल तीन अपडेट हुए, लेकिन आपके रिज़ल्ट का अपडेट नहीं किया गया, तो यानी अभी उसमें वक्त लगेगा, टाइम लगेगा, आप परेशान ना हो। तो देखिए यहाँ पर जो आ, कल तीन अपडेट हुए करीब, तो वो अपडेट को आप देख लीजिए, ये अपडेट है यहाँ पर, ये सारे के सारे कल ही अपडेट शाम को अपडेट किए गए हैं, जितने भी provisional information voucher first round, और यहाँ schedule for online seat allocations, और यहाँ how to fill online seat allocations, और एफ ए क्यू फॉर जो है फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, यहाँ ऑनलाइन सीट एलोकेशंस, ये आ, सारे के सारे, और ये तीन यहाँ जो है चार अपडेट किए गए। तो ये सारे के सारे कल ही शाम को अपडेट हुए। अगर अपडेट होना होता तो ये आ, कल ही रिज़ल्ट अपडेट हो गया होता, तो इसलिए अभी टाइम लगेगा। है तो 25 को तो आज एग्ज़ाम है, तो आज तो बहुत मुश्किल है कि चीज़ें हाँ बेहतर आज रिज़ल्ट आपका आए, तो आप मान के चलिए एक दो दिन का वक्त अभी लग सकता है। जैसे ही ऑफिशियल अपडेट मिलेगी हम आपको बताएंगे। फ़िलहाल आप उम्मीद करिए कि आपके रैंक और जो है हमने जो कट ऑफ बताया उसी के अंदर हो, जिससे आप बिल्कुल सेफ रहेंगे। और जिनके रैंक इसके अंदर आती है 2022 में, उन्हें बहुत बहुत अग्रिम बधाई। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।